हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग UTTAR PRADESH POWER CORPORATION LIMITED UPPCL में जो वैकेंसी आया है इलेक्ट्रिकल वालों के लिए और इलेक्ट्रॉनिक्स वालों के लिए, उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। UTTAR PRADESH POWER CORPORATION LIMITED में वैकेंसी आया है इलेक्ट्रिकल वालों के लिए एक सौ इक्यानवे पोस्ट है, वही इलेक्ट्रॉनिक्स वाले के लिए 21 पोस्ट है। आप देख सकते हैं ये एडवर्टाइजमेंट है आपका जीरो साठ वी एस ए दो हज़ार बीस का है, जूनियर इंजीनियर के पोस्ट के लिए है। यहाँ पे आप देख सकते हैं UPPCL में वैकेंसी है। यहाँ पे देखिए E N M junior engineer training electrical, ये इलेक्ट्रिकल वालों के लिए है। और इसमें क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग चाहिए। जो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा किए हैं वो इस फॉर्म को भर सकते हैं। अनरिजर्व के लिए इक्यासी पोस्ट है। इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन जो है ई डब्ल्यू एस के लिए 21 सीट है, ओ बी सी के लिए 25 सीट है, एस सी के लिए 60 सीट है और एस टी के लिए 4 सीट है। टोटल जो है इलेक्ट्रिकल में एक सौ इक्यानवे पोस्ट हो गया। वही अगर junior engineer tray-, training electronics slash telecommunication में देखें तो इसमें जो एलिजिबल हैं वो डिप्लोमा इन इलेक्ट्रॉनिक्स से जो डिप्लोमा किए हैं वो, या टेलीकम्युनिकेशन इंजीनियरिंग से जो डिप्लोमा किए हैं वो, वो इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। और इनके लिए अनरिजर्व में एक सीट है, ई डब्ल्यू एस में सीट नहीं है, ओ बी सी के लिए 14 पोस्ट है, एस सी के लिए 6 पोस्ट है, एस टी के लिए पोस्ट नहीं है। तो इसमें टोटल हो गया 21 पोस्ट है, टोटल 21 पोस्ट है इलेक्ट्रॉनिक्स वाले के लिए और इलेक्ट्रिकल वाले के लिए एक सौ इक्यानवे पोस्ट है। अब यहाँ पे जो मुख्य क्राइटेरिया है उसको देखिए, पे स्केल जो है वो 7 पे कमीशन का जो है वो फुलफिल किया जाएगा। एसेंशियल एलिजिबिलिटी क्वालिफिकेशन, क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए ये चीज़ देखिए। ये आपका for junior engineer training electrical वालों के लिए क्या होना चाहिए, 3 year diploma examination in electrical engineering awarded by the Pravidhik Shiksha Parishad Uttar Pradesh और a diploma equivalent thereto organise by the state government. देखिए उत्तर प्रदेश से जो कोई डिप्लोमा किए हैं वो भर सकते हैं, या फिर जो ए आई सी टी के, ए आई सी टी के अंदर में किए हैं, all India council for technical education A I C T के अंदर में जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है ऑर्गेनाइजेशन उसके अंदर में किए हैं तो वो भी भर सकते हैं। 3 year all India diploma examination in electrical engineering conducted by A I C T government of India.
उसके बाद diploma examination in electrical engineering conducted by any of the university in India incorporated by an act of the central state legislative. देखिए ये तो उत्तर प्रदेश से जो डिप्लोमा किए हैं वो भर सकते हैं, या फिर ए आई सी टी से जो डिप्लोमा किए हैं वो भी एलिजिबल हैं, या फिर कोई भी state out of Uttar Pradesh, कोई भी स्टेट इंडिया का कोई भी स्टेट से अगर आप कोई भी यूनिवर्सिटी से डिप्लोमा किए हैं तो आप एलिजिबल हैं इस पोस्ट के लिए। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग वाले जो डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल से किए हैं वही जूनियर, जूनियर इंजीनियर ट्रेनिंग के लिए इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन जो है, इलेक्ट्रॉनिक्स स्लैश टेलीकम्युनिकेशन, इसमें जो चाहिए वो क्या चाहिए, थ्री ईयर डिप्लोमा इसमें भी चाहिए, आइदर इलेक्ट्रॉनिक्स में या टेलीकम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में उत्तर प्रदेश से जो किए हैं वो, या फिर ए आई सी टी या फिर किसी भी यूनिवर्सिटी से, इंडिया के किसी भी यूनिवर्सिटी से आप किए हैं वो सेंट्रल या गवर्नमेंट लेजिस्लेटिव को ये करता है, मान्यता प्राप्त है, तो आप एलिजिबल हैं इस पोस्ट के लिए। Diploma received through distance learning education will not be eligible. जो डिस्टेंस मोड से डिप्लोमा किए हैं, डिस्टेंस एजुकेशन से डिप्लोमा किए हैं, वो इस पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं है। ओनली रेगुलर कोर्स जिनका है वही एलिजिबल है इस पोस्ट के लिए। एज देखिए, एज जो है मिनिमम एज 18 साल चाहिए और मैक्सिमम 40 साल चाहिए। कब? एक एक दो हज़ार बीस को आपको मिनिमम एज 18 साल पूर्ण चाहिए। एक एक दो हज़ार बीस को मीन्स एक जनवरी का जिसका दो हज़ार एक जनवरी 2020 को जिसका 18 वर्ष पूरा है वही इस पोस्ट के लिए एलिजिबल है। नेक्स्ट एज रिलैक्सेशन है, जो एस सी एस टी हैं, ओ बी सी हैं, उत्तर प्रदेश का डोमिसाइल है और अप्रेंटिसशिप किए हैं 24 मंथ का, उसको पाँच ईयर का, पाँच साल का छूट मिलेगा। एक्स सर्विसमैन के लिए है, फिजिकली हैंडीकैप के लिए पंद्रह साल का छूट है, फ्रीडम फाइटर पे जो डिपेंडेंट है उनका पाँच साल का छूट है। और देखिए रिजर्वेशन का है, reservation will be provided S C S T O B C E W S certificate who are original inhabitant of Uttar Pradesh domicile of Uttar Pradesh only. देखिए S C S T O B C E W S, ये जो भी आपका रिजर्वेशन सिस्टम है, ये रिजर्वेशन केवल और केवल उत्तर प्रदेश का जो डोमिसाइल जिनका है, जो उत्तर प्रदेश का निवासी हैं, जो उत्तर प्रदेश के जिनका डोमिसाइल है उत्तर प्रदेश का, उन्हीं को केवल रिजर्वेशन सिस्टम का लाभ मिलेगा। वैसे कैंडिडेट जो बाहर के हैं, आउट ऑफ उत्तर प्रदेश के हैं, उनको जनरल कैटेगरी में रखा जाएगा। आइदर आप सपोज कीजिए आप अगर बिहार के कैंडिडेट हैं और आपका कैटेगरी एससी है, फिर भी आप वहाँ पे इस फॉर्म के लिए आप जनरल में ही कंसिडर होंगे। केवल उत्तर प्रदेश का जो स्टूडेंट है वही कैट रिजर्वेशन कैटेगरी के लिए एलिजिबल है। अदर स्टेट के कैंडिडेट को अनरिजर्व कैटेगरी में रखा जाएगा।
अब देखिए जो जॉब कर रहे हैं उनको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट देना है, स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट या सेमी गवर्नमेंट, जहां भी आप जॉब कर रहे हैं तो आप अगर जॉब कर रहे हैं तो नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट एनओसी बना के देना पड़ेगा। आप देखिए जो मुख्य है examination centre and selection process, तो एग्जामिनेशन सेंटर कहाँ कहाँ पड़ेगा, सेलेक्टेड है उसी जगह पे आपका एग्जामिनेशन सेंटर पड़ेगा। जैसे कि उत्तर प्रदेश में ही पड़ेगा आपका एग्जामिनेशन सेंटर। आप कहीं का कैंडिडेट हैं, अगर आप तमिलनाडु से भी का भी कैंडिडेट हैं, आपका डोमिसाइल तमिलनाडु है, फिर भी आपको सेंटर जो है उत्तर प्रदेश में ही पड़ेगा। जैसे कि वाराणसी में आपका सेंटर हो सकता है, गोरखपुर, कानपुर, बरेली, लखनऊ, गाजियाबाद, नोएडा, ग्रेटर नोएडा एंड मेरठ, ये जो है यहाँ पे आपका एग्जामिनेशन सेंटर पड़ने वाला है। यहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर पड़ेगा। तीन घंटे का एग्जाम होगा और 200 नंबर का एग्जाम होगा। And shall comprise total of 200 question रहेंगे, out of which 150 question shall be from the diploma level engineering branch syllabus for the post of apply, 20 question of general awareness, general knowledge, general awareness, 20 question of reasoning, 10 question general Hindi के रहेंगे। देखिए टोटल जो क्वेश्चन है वो कितना क्वेश्चन आपको रहने वाले हैं, 200 क्वेश्चन रहेगा, 200 नंबर का। कितने घंटे का एग्जाम होगा, तीन घंटे का एग्जाम होगा। अब देखिए 200 क्वेश्चन जो रहेंगे उसमें से 150 क्वेश्चन आपका टेक्निकल रहेगा। कितना रहेगा, 150 क्वेश्चन टेक्निकल रहेगा। सपोज कीजिए आप इलेक्ट्रिकल से डिप्लोमा है तो इलेक्ट्रिकल से रहेगा, इलेक्ट्रॉनिक्स वाले जो हैं उनका इलेक्ट्रॉनिक्स से जो सब्जेक्ट है उनसे क्वेश्चन रहेगा 150 क्वेश्चन। उसके बाद 150 क्वेश्चन के बाद जो है 20 क्वेश्चन जो है, 20 क्वेश्चन जनरल नॉलेज या जनरल अवेयरनेस से रहेगा, जीके और जीए, इससे जो है जनरल नॉलेज जनरल अवेयरनेस से 20 क्वेश्चन रहेंगे। 10 क्वेश्चन जो है रीजनिंग का रहेगा, 10 क्वेश्चन रीजनिंग और सॉरी 20 question of reasoning, 20 question, 20 question reasoning के रहेंगे। और जनरल हिंदी, हिंदी में 10 क्वेश्चन रहेगा, हिंदी का 10 क्वेश्चन। देखिए टोटल 200 क्वेश्चन हो गया, 150 technical, 20 question general knowledge general awareness, 20 question reasoning और 10 क्वेश्चन जो है हिंदी का रहेगा। तो टोटल 200 क्वेश्चन रहेंगे, 200 मार्क्स का रहेगा और 3 घंटे का एग्जाम होगा। एक क्वेश्चन के लिए एक मार्क आपको अवार्ड किया जाएगा और एक गलत क्वेश्चन के अगर एक सही क्वेश्चन होता है तो एक नंबर मिलेगा और एक गलत क्वेश्चन आपका अगर होता है तो 0.25 जो है डिडक्ट किया जाता है, मीन्स वन बाई फोर्थ जो है आपका निगेटिव मार्किंग है, निगेटिव मार्किंग वन बाई फोर्थ है। Candidate who obtain less than 30% mark will be rejected for further process of selection. 30% से अगर कम मार्क्स आता है तो आप रिजेक्ट हो जाते हैं, आप फर्दर प्रोसेस के लिए क्वालिफाई नहीं होते हैं। और ये जो एग्जाम होता होगा वो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, कंप्यूटर बेस्ड होगा, टेस्ट होगा 200 नंबर का।
200 क्वेश्चन रहेंगे, आप देख सकते हैं। और उसके बाद जो है क्वालिफिकेशन के बाद जो है आपका ये हो जाता है, रिजल्ट आ जाता है, तो ट्रेनिंग दिया जाएगा आपको कुछ पीरियड के लिए, जो अभी क्लियर नहीं किया गया है कितना पीरियड के लिए रहेगा। उसके बाद ट्रांसपेरेंसी की बात कर रहा है, for the complete transparency of held CBT electricity service commission shall arrange to display the answer key for three day on the official website of UPCL. आपको आंसर की प्रोवाइड कर दिया जाएगा तीन दिन के अंदर में, और send the link on their registered email ID, या ईमेल आईडी पे आपको रिटर्न एग्जामिनेशन के दो दिन के अंदर आपको दे दिया जाएगा आंसर की, आप देख सकते हैं, जिससे कि इसमें पारदर्शिता रहे, ट्रांसपेरेंसी रहे। अब देखिए जो मुख्य है इसके लिए जो है देखिए फी है, एस सी एस टी के कैंडिडेट हैं तो उनको सात सौ रुपया फी देना पड़ेगा। वही अनरिजर्व कैटेगरी के हैं, ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए हैं, अदर बैकवर्ड ओ बी सी हैं, अनरिजर्व ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी को एक हज़ार रुपया पे करना पड़ेगा फी। फिजिकली हैंडीकैप के लिए केवल दस रुपया पे करना पड़ेगा, प्रोसेसिंग चार्ज जो है बस। और candidate other than state of UP, अगर आप उत्तर प्रदेश से बाहर के कैंडिडेट हैं तो आपको वन थाउजेंड पे करना पड़ेगा। आप ऑनलाइन कर सकते हैं, एटीएम से debit card, credit card, net banking से आप कर सकते हैं, या चालान के माध्यम से आप पे कर सकते हैं। अब देखिए एक मैरिटल स्टेटस है, ये देखिए कह रहा है a man who has more than one wife living, अगर कोई आदमी है जिसका एक से ज़्यादा पत्नी है जो कि जिंदा है, एक से ज़्यादा पत्नी है वो जो कि जिंदा है, या ऐसी वोमेन जिसका जो है शादी हुआ है ऐसे मर्द के साथ जिसका ऑलरेडी वाइफ है, वो इस पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं है। Eligible for appointment of service shall not be eligible. ऐसे जो है ऐसा पुरुष जो जिनका एक से ज़्यादा पत्नी जिंदा है, या ऐसा महिला जो किसी पुरुष का शादी हो चुका है उस पुरुष के साथ उनका शादी होता है या उस पुरुष के, के साथ मैरिज होता है, तो वो इस पोस्ट में ये इस सर्विस के लिए एलिजिबल नहीं है। फिजिकल फिटनेस होना चाहिए। अप्लाई कैसे करेंगे, तो एप्लीकेशन के लिए आपको application form, pay, payment mode selection and other general, ये आपको UPPCL के वेबसाइट पे मिल जाएगा, W W W dot U P P C L dot O R G, इसके वेबसाइट से आपको मिल जाएगा। वैसे हम इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहाँ से आप देख सकते हैं।
तो ये सब आप पढ़ सकते हैं। Submission of document, OBC certificate देना है अगर आप ओबीसी कैंडिडेट हैं तो वो कब का होना चाहिए, या डोमिसाइल सर्टिफिकेट जो है इकतीस तीन दो हज़ार बीस का बाद होना चाहिए। मीन्स करेंट आपको देना है, ओबीसी हो या फिर डोमिसाइल सर्टिफिकेट हो, वो आपको इकतीस मार्च 2020 से के बाद का होना चाहिए, उससे पहले का दीजिएगा तो वो वैलिड नहीं होगा। डिस्टेंस मोड से जो डिप्लोमा किए हैं वो इस पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं है, क्लियर कट लिखा हुआ है। अब देखिए जो मेन इम्पोर्टेंट है, कब से कब तक फॉर्म भराया जाएगा, तो फॉर्म जो है 4 दिसंबर 2020 से 28 दिसंबर 2020 के बीच में फॉर्म भराया जाएगा। उसी तरह सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन फ़ी और प्रोसेसिंग चार्ज जो है ये आपका 4 दिसंबर से 28 दिसंबर तक होगा। Submission of application fee cum processing charge with SBI चालान से अगर ऑफलाइन मोड में करते हैं वो तो 4 से तीस तक, 4 दिसंबर से 30 दिसंबर तक आप कर सकते हैं। और कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो सीपीटी टेस्ट होगा उसका भी आपका टेंटेटिव डेट दे दिया है, वो आपका फर्स्ट वीक ऑफ फरवरी है। मीन्स फरवरी 2021 के फर्स्ट वीक में इसका एग्ज़ाम लिया जाएगा, फर्स्ट वीक में एग्ज़ाम लिया जाएगा। तो आप देख सकते हैं ये, ये इसका नॉर्मलाइजेशन मेथड है, जैसे ये स्कोर करेगा उसको करने का। Thank you for watching this video, thank you so much.